So greetings friend, welcome again in my new fresh video. आज की इस वीडियो में हम आज एक प्रोजेक्ट पर बात करने वाले हैं और ये प्रोजेक्ट की एक पाइथन टीकिंटर में नई सीरीज शुरू होने वाली है, जिसमें हम सीखेंगे कि हम कैसे क्यूआर कोड को जनरेट कर सकते हैं, एक क्यूआर कोड की प्रोफाइल बना सकते हैं। यानी कि हम अपने फ़ोन से उस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और जो जो डिटेल हम उस क्यूआर कोड में भरना चाह रहे हैं, फिल करना चाह रहे हैं, हम उसमें भर सकते हैं। तो अगर आप जानते नहीं है कि टीकिंटर क्या है, तो टीकिंटर एक जीयूआई यानी कि डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाने के लिए पाइथन की लाइब्रेरी है जो कि यूज होती है पाइथन में, और इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, डेस्कटॉप एप्लीकेशन बना सकते हैं। जिस तरह से मैंने ये क्यूआर कोड जनरेटर बनाया है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर टाइटल में भी क्यूआर आ रहा है और यहाँ पर हेडिंग में भी आ रहा है। तो इसमें हम कोड जनरेट करेंगे इस एप्लीकेशन के थ्रू और जो जो डिटेल हम प्रोवाइड कराना चाह रहे हैं वो वो डिटेल हम प्रोवाइड करा सकते हैं। तो चलिए मेरे साथ और इस एप्लीकेशन को देखते हैं और फिर इससे आने वाली वीडियो में हम कैसे क्यूआर कोड को बना सकते हैं, किस तरह से ये हमारी जो प्रोफाइल जो जनरेट हुई है वो कैसे हुई है, एक एक चीज को हम समझने की कोशिश करेंगे। So guys let's explore it. तो सबसे पहले मेरे से यहाँ पे पूछ रहा है कि एंटर your name, तो मैं यहाँ पे अपना नाम डाल देता हूँ Navodit Sachdeva. इसके बाद एज पूछ रहा है, तो यहाँ पे मैंने अपनी एज डाल दी अगले कॉलम में। और इसके बाद यहाँ पर रेडियो बटन है मेल और फीमेल का, तो यहाँ पर मेल सिलेक्ट कर लिया। फिर यहाँ पर पूछ रहा है सेलेक्ट your department, तो यहाँ पर मैं लिस्ट आ गई मेरे पास, तो यहाँ पर मैं आईटी डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर यहाँ पर मैं बटन देखता हूँ जनरेट क्यूआर प्रोफाइल। तो जैसे ही मैं इस बटन पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरे पास एक इंफॉर्मेशन, एक पॉपअप आया और लिखा है इसमें योर क्यूआर प्रोफाइल जनरेटेड। यहाँ पे ओके करता हूँ तो यहाँ पर देखता हूँ कि ये हमारा जो पहले जो लिखा आ रहा था वो चेंज हो चुका है और यहाँ पर मेरी ये नया क्यूआर कोड जनरेट हो चुका है। और यहाँ पर भी लिखा आ गया your QR profile is generated, जो कि यहाँ पर पहले टेक्स्ट और कुछ लिखा आ रहा था और वो लिखा आ रहा था कि your QR profile will be generated here, तो उसकी जगह ये भी टेक्स्ट चेंज हो चुका है और मेरा यहाँ पर क्यूआर कोड जनरेट हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको अपने फ़ोन में लेकर चलता हूँ और इस क्यूआर कोड को स्कैन करके दिखाऊंगा कि क्या ये जो मैंने डिटेल्स भरी हैं, नेम है, एज है, जेंडर है और यहाँ पे डिपार्टमेंट है, क्या वो मेरे फ़ोन में अगर मैं अपने क्यूआर कोड से स्कैन करूँ, अपने फ़ोन को इस क्यूआर कोड को स्कैन करूँ तो क्या वो कोड मैं देख पाता हूँ कि इसमें डिटेल क्या है। तो चलिए देखते हैं।
तो गाइज मैं आ चुका हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन में और अब मैं आपको ये कोड को स्कैन करके दिखाता हूँ। तो ये मैं ये मेरी एप्लीकेशन है जैसे कि आप देख रहे हैं, और मैंने ये कोड को स्कैन करा और एकदम यहाँ पर आप देख सकते हैं डिटेल आ भी गई है जो कि मैंने फिल करी थी। नेम Navodit, एज 22 और जेंडर मेल और डिपार्टमेंट IT. एकदम उस कोड को स्कैन करा और आ गई। मैं आपको फिर से कोड को स्कैन करके दिखाता हूँ। देखिए मैं इस कोड को पास भी फ़ोन को एकदम ले जाना, एकदम मेरी डिटेल आ रही है। तो कितना क्यूआर कोड ये स्ट्रॉन्ग तरह से बना हुआ है, आप ये देखिए एकदम जरा सा फोकस कर रहा है और सीधा सीधा मेरे फ़ोन में जो एप्लीकेशन है एकदम डिटेल दे रही है कि हाँ इस क्यूआर कोड में क्या स्कैन है, तो क्या फिल हुआ है। तो हम देखेंगे आज की सीरीज़ में कि हम कैसे इसे बना सकते हैं।
तो दोस्तों जुड़े रहिए मेरे साथ इस सीरीज में, क्योंकि हम ये पूरा का पूरा ये जो जीयूआई एप्लीकेशन आप पाइथन में देख रहे हैं टीकिंटर में, इसे बनाने जा रहे हैं। तो मिलेंगे आपसे एक और फ्रेश वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे कि आखिर ये डेवलप कैसे किया जाए। So guys thank you once again and we will definitely catch you in the next video. Thank you.